दोस्तों, अगर आप flipkart के यूज़र हैं और Flipkart Pay Later का option आपको मिला हुआ है तो बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि मेरा Flipkart Pay Later का option नहीं आ रहा है। तो आज इस वीडियो में देखेंगे कि Flipkart Pay Later का option कैसे आएगा प्रोडक्ट खरीदने में। तो देखिए, सबसे पहले जो ना कोई भी प्रोडक्ट हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो है एक चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा। जैसे मैं यहाँ पे देखिए आपको लाइव करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए ये एयरबड्स मैं लेता हूँ, ठीक है। तो एयरबड्स को सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद बाय now के option पे क्लिक करते हैं, एड्रेस वाला option आएगा। उस पे देखिए यहाँ पे जो है आपको Flipkart Pay Later option देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसा कि देख पा रहे हैं flipkart यूपीआई है और flipkartaxisbankcreditcard है, उसके बाद और भी डेबिट कार्ड वगैरह है, मगर Flipkart Pay Later का option नहीं आ रहा है। तो बहुत से लोग का ये शिकायत, देखिए यहाँ पर option नहीं आ रहा है, तो वजह क्या है मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले क्या करना है, इस प्रोडक्ट को पहले हम हटा देते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको हम हटाते हैं पहले, तो चलिए इसको पहले रिमूव कर देते हैं। रिमूव करके कार्ट इम्प्टी हो गया। अब यहाँ पर देखिए हम फिर से आते हैं। देखिए अब क्या करना है यहाँ पर, जैसे मान लीजिए हम कि कोई मोबाइल, जैसे यहाँ पर आ, कोई फ़ोन हम ऑर्डर करते हैं, जैसे देखिए वीवो का फ़ोन है, तो वीवो के फ़ोन को हम सिलेक्ट करते हैं। वीवो के फ़ोन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर से बाय now का option मिल जाता है। उसके बाद जो है ये स्किप एंड कंटिन्यू, उसके बाद एड्रेस वाला option आएगा। उसके बाद जो है आपको कंटिन्यू करना है, पेमेंट सेक्शन पे ये पहुंच जाएगा। ये यहाँ पर Flipkart Pay Later का option आ गया है। तो अब बात आती कि क्यों आया। देखिए यहाँ पे गाइज मैं ये बता दूं कि पहला वाला जो प्रोडक्ट था वो जो हमें ग्यारह सौ कुछ रुपया था, अब जो है यहाँ पे तेईस हज़ार रुपया है। मतलब कि अगर आपका प्रोडक्ट तीन हज़ार से नीचे रहेगा तो वहाँ पर Flipkart Pay Later का option नहीं आएगा। अगर आप तीन हज़ार से ज़्यादा का प्रोडक्ट खरीदते हैं, कोई भी सामान या दो तीन सामान मिला के भी तीन हज़ार रुपया ज़्यादा बन रहा है, तो ही Flipkart Pay Later का option आएगा यहाँ पे, अदरवाइज नहीं आएगा।